Hello and welcome back, करते हैं इसको resolve सबसे पहले तो एक variable बना लेते हैं, हम चाहें तो यहां भी use कर सकते हैं, यहां भी बना सकते हैं, यहां भी बना सकते हैं, या फिर class label बना सकते हैं, doesn't matter, हम बना रहे हैं इसको class label पे, let's call it, और इससे हमें रखना पड़ेगा, static, public, static, string, and upload directory बना लेते है upload dir, बस string क्यों रख रहे हैं, static क्यों रख रहे हैं, रख भी सकते हैं, नहीं रख सकते हैं, कोई दिखतर नहीं है, upload dir और इसको क्या रख देंगे हैं, system, system नाम की एक class होती है, utility class, जो की help करती है हमें system label कुछ काम करने में, जैसे की इसकी एक method है, जो की है get property, और यह हमें various properties लाके देती है, जैसे इस case में हमें क्या लाके देने वाला है, हम जो इसको की दे रहे हैं, वो है user.dir, तो यह की आपको कहा मिलेंगी भाई, बहुत आसान है, इंटरनेट पे आप जाओगे, यहाँ पे सर्च करोगे, system class, system class in java, and कोई भी खोल ले ना भाई, gfg मेरी तरब स से suggest रहता है, suggestion रहता है, gfg बहुत अच्छी website है, यह आपको वो table दे देगी, I guess, तो where is the table, यह है, नहीं है, थोड़ा छोट अगल लेते हैं, काफी बढ़ा देख रहा है, यह है साय, देखो यह, system.get property, user.home, user.country, user.password, तो यह various चीजह हैं, जो हम, access कर सकते हैं, system class हमें इनका access देती है, utility class है, बढ़िया, तो user.क्या चाहिए, फिलाल के लिए हमें directory चाहिए, मतलब user, जिस current directory में यह, जो हमारा, जो भी product, जो हमारा application चल रहा है, वो हमें चाहिए, ठीक है, तो इससे तो हमें मिल जाएगा, जहां application है, अब लेकिन इसको हमे अपने path की तरह, upload directory तक लेके जाना पड़ेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, plus लगाना पड़ेगा, और बोलना पड़ेगा, भी आप root पे हो, root के अंदर src में आओ, src के अंदर main में आओ, main के अंदर आप resources में आईए, resources के अंदर static में आईए, and finally कहां जाएए, product images पर जाएए, right, so product images, तो यह रहा हमारा effective path जो रहने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हो, कि जब आप यह बोलते हो, user.dir, तो यह हमें यहाँ पर धकिल देता है, root folder पर, root, root कौन हो गया, यह हो गया, root, ठीक है, root के अंदर हमें कहा जाना, src, src के अंदर main, main के अंदर resources, resources, resources के अंदर, static, static के अंदर, finally product images, इस folder में हमें images रखनी है, so यह रहा हमारा effective path, और हम एक बार server को stop करके rerun करते हैं, तब तक मैं इसको expand कर लेता हूँ, और अब हमारी main जो चीज है, वो समझने वाला जो part है, उसकी परीक्छा है, so we ready, देखते हैं, चंद second और, आप चाहो तो 10 second forward मार सकते हो वीडियो को, बसे यह सही होता है, आपके पास access होता है, आगे पीछे बढ़ाने का, वीडियो देखते time, class में ऐसा नहीं होता है, देखने ही पड़ता है, यह boring सी चीज, चलो, run हो गया, चलते हैं यहाँ पर, and let's reload it, reload नहीं करेंग दोबारा से कुल लेंगे, localhost slash admin, इसके बाद जाएंगे हम products पर, add products, add product, एक ही product कर रहे हैं, तो cake इसका नाम है, and cake category है, nice, 450 रुपीज का है, वाइद अब यहाँ पर सब जगा यह field का variation लगा हुआ है, validation, ठीक है, तो हम कोई भी field खाली नहीं छोड़ सकते, HTML simple, HTML validation मैंने यूज किया है, 500 grams का यह होगा, और यह है, एक शानदार cake, file, file ले ले लेते हैं, and file, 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 downloads में जाओ, यह रहे, cake के फोटो, एक एक ले लिया, करते हैं, submit, और let the real game begin, तो upload, तो शायद हो गई है, लेकिन देख क्यों नहीं रही है, यह एक मसला हो सकता, I don't know why, यह क्यों हो रहा है, okay, चलके देखते हैं, जरह अपनी directory में पहुंची, file या नहीं पहुंची, अगर पहुंच गई तो सब कुछ सही है, क्योंकि white level तो आया नहीं, तो लगबख सब कुछ सही लग रहा है मुझे तो, और हम देख रहे हैं, आपर देखो arrow आने लगा है, और arrow के अंदर file भी आ रही है, तो file system से जाके देखते हैं, क्या ये वहाँ पर है, तो desktop पर मैंने major create किया था, major के अंदर src, src के अंदर main, main के अंदर resources, static, products images, and we have this, बढ़िया, है तो, लेकिन दिख नहीं रही है, पदा नहीं क्यों, अब मेभी refresh करने पर देखे, ओके, ठीक है, network इसी हो सकता है साइद, तो कुछ problem है, लेकिन image finally पहुंच गई है, और ये अच्छा है, बढ़िया है ये, बहतरीन है, करते हैं इसको update, जो की real deal होने वाली है, ओके, सो update पर मैंने click किया, and, that's nice, क्योंकि हमने इसका route नहीं बनाया, ओके, सो update बाद में समझते हैं, पहले ये समझते हैं, कि ये खेल कैसे हो रहा है, और product add कैसे हो रहा है, चलते हैं हम कहां पर, add product वाले route पर, तो ये रहा हमारा add product वाला route, समझ लेते हैं, हम return क्या करा रहे थे, जब इस पर get request आ रही थी, हम यहां से return करा रहे थे भाई, एक खाली product DTO, blank, right, नया बनाया था हमने, तो एक product DTO का object, और जितने भी हमारे पास categories थे हमारे database में, वो retrieve करके हमने, एक list में वो भरके भेज़ दिये, ठीक है भाई, form कहाँ point कर रहा है, add product slash add पर बढ़िया, यहां तक हमें समझ आया, इसके बाद यहां से जो object generate हो रहा है, वो काम सा होगा, product DTO, product DTO generate हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, अब आपको यहां पर ध्यान देने वाली बात जो है, वो है encryption type, तो अभी तक हमने यह अपने forms में यूज नहीं किया था, हमने category वाले में यूज नहीं किया था, लेकिन हमें product वाले में यूज करना पड़ रहा है, why, because we are sending a image, our image नहीं, an image, okay, an image, तो हम यहां से एक file भेज रहे हैं, और जब भी आप file से deal करते हो, with the help of forms, then you have to type this thing, add this attribute, encryption type, multi-part form data, ठीक है, तो यह पहली requirement होती है, जब आप files भेज रहे हो, throw forms, ठीक है, और यह आपकी जो files है, वो आपके actual object में नहीं जाती है, request parameters में जाती है, right, आगे बढ़ते हैं, यहां पर हमारे पास hidden है, यह हमारी original ID है, इससे हमें कुछ खास फ़रक पढ़ना नहीं चाहिए, और database भी दखा देता हूँ, तो database पर चलते हैं, खोल लेते हैं, हमें आप है h2 console localhost slash h2 console connect and आप देख सकते हो product आ गया है, run करते हैं, तो बढ़िया, ID से हमें कोई फ़रक पढ़ता नहीं है, यह एक शांदर केक है, description, image name क्या है, download 3, ठीक है, बढ़िया नाम पहुंचा, साई से पहुंचा, नाम क्या है, इसका cake है, और price क्या है, 450 है, weight क्या है, 500 है, and category ID, तो बढ़िया, हमारे पास क्या है, category ID है, हमने भेजा क्या था, पूरा का पूरा category का object भेजा था, लेकिन यह कैसे हो रहा है behind the scene, तो यह हमारी JPA help कर रहा है, हमने mapping किसकी की थी, एक column की की थी, जिसका नाम क्या है, category ID, तो हम अगर category को run करते हैं, category table को अगर run करते हैं, then, आप देख सकते हो कि 33 ID पर कौन होगा, 33 ID पर cake होगा, ठीक है, तो यह से तरीके से mapping work कर रही है, तो हमारे पास यहां पर ID है, इसके बाद नाम है, नाम नॉर्मल है, इसके बाद category ID है, तो category ID का fund up इसली वीडियो में आपको समझा चुका था, कैसे वो यहां पर so हो रही थी, कहां पर, एक बार फिर से दिखा देता हूँ, कहां गया browser, यह रहा, तो जब हम यहां पर click कर र देखते हैं, चलो, तो categories, admin, categories, manage, add category, और इसको हम बोल रहे हैं, इसका नाम दे देते हैं, एक अच्छी कोई category बताओ भई, okay, तो तुम लोग तो बता नहीं पाऊँगे, लेकिन ठीक है, chocolates, CHO, chocolate आ रहा है हमारे पास, ठीक है, हमारे चॉकलेट की एक category add कर दी, submit, और इस page को, देखो अभी cake और lab आ रहा है, जैसे ही मैं refresh मारूँगा, refresh गया, हमारे पास तीन आ गए, ठीक है, तो यह dynamic चल रहा है भाई, समझ पा रहा है यह चीज, dynamic चल रहा है, यह dependent है database पे, इसलिए हमें यहापे, एक additional loop लगाने की जगरत पढ़ी, और जो भी categories हैं, उसको निकालने क जगरत पढ़ी, mapping कैसे हो रही है, mapping हो रही है, with the help of category id, तो text जो हम show कर रहे है, वो उसका नाम है, लेकिन जब वो select होके जा रही है बेक एंड पे, तो क्या जा रहा है, नाम नहीं जा रहा है भाई उसका, क्या जा रहा है, category की id जा रही है, और यह behind the scene वहाँ पे होगी भी, अगर हम control shift I दबाते हैं, और पहुच जाते हैं, यहाँ पर, and fail to load, ठीक है, okay, so यह गया, इसको select करो, और इसके अंदर जाके देखो जड़ा, अब देख सकते हो यहाँ पर, option value 33, 34, 66, यह original id है, जब भी हम chocolate को select करके send submit बटन दबा रहे हैं, तो जो actual data जो जा रहा है, वो क्य 36, 34, 33, और यह हमारे काम की चीज़ है, समझ पा रहे हो भई, अगर अभी भी doubt है, तो फिर comment करना, बढ़ते हैं आगे, इसके बाद क्या है, हमारे पास price है, easy field है, इसके बाद क्या है, wait, description, easy है, file हमने समझा, उपर हमारी पहली need क्या थी, file के लिए, पहली need थी, multi part, sorry, तो encryption type multi part, and इसके बाद दूसरी जो need है, वो क्या है, input हमारा किस type का जाएगा, file type का जाएगा, ठीक, इसके बाद custom file input, हमने इसको सिर्फ एक नाम दिया है, पता नहीं क्यों दिया है, for some reason दिया है, यहाँ पर आपके पास एक और attribute होता है, जिसका नाम क्या है, accept, तो यह accept क्या करता है, हम यहाँ पर जो जो type दे देंगे, हमने बोला भाई, jpeg और png ही allowed है, तो अगर हम वहाँ पर pdf भरने की कोशिश करेंगे, तो fail हो जाएगा, okay, आगे बढ़ो, तो हमने इसको एक class दिया है, और एक id भी दिया है, अब इससे हो क्या रहा है, तो जो आप यहाँ पर image का preview देख पा रहे थे न, वो देखो कैसे हो रहा है, तो हमने नीचे छोटी सी एक script add की है, और यकीन मानो, यह script मुझे भी जादा समझ नहीं आई, at least अभी तो नहीं आई है, यह script मैंने अपने एक node.js के project में कभी किसी जमाने में use कीची दो साल पहले, जिसका मैं आदे से जाभी नहीं पाऊंगा, क्योंकि यह बहुत low label की javascript है, core javascript है बिल्कुल, तो इसको भी न हमें समझने की ज़रूरत है, अगर आपको javascript आती है, आप इसको समझ पा रहे होगे, नहीं आती है, कोई दिक्कत नहीं है, बस इससे हमें यह पता चल रहा है, कि अगर वो particular classes औ और id हम लगा देते हैं, यहाँ पे हम क्या read कर रहे हैं, देखो, img preview नाम का हमने बहाँ पे एक image ली है, यहाँ पे देखो, यह लिया है image, ठीक, जहाँ पे वो actual में preview दे रहा है, तो 100 pixel हमने उसकी height ले ली और 100 pixel width ले ली, नाम क्या दिया, इसको img preview, and इसका जो source है, वो क्य है, product images plus product dto dot image name, तो product dto में हम आपको पता होगा, पता कैसे होगा, याद होगा, तो dto में हम क्या भेज रहे थे, image का नाम भेज रहे थे, right, तो अब यह दिखाने का काम बहाँ पे कैसे करेगा, दिखाने का काम करेगा, with the help of this, तो th src, और यही हमारा मूल मंत्र है, main factor है, application, use करने वाले हैं, तो हम बोल रहे हैं, सीधा path में जाओ, कहाँ पर, product images पर, और यहाँ पर आपको static बगएरा देने की ज़गरत नहीं होती है, क्योंकि understood होता है, spring app समझ जाता है, कि अगर आप images की बात कर रहे हो, तो basically वो कहाँ पर होंगी, static folder के अंदर ही होंगी, तो product images direct ह देख लेते हैं, image name, okay, sorry, नहीं आ रहे हैं, यह तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक, तो जहां तक मुझे लगता है कि sufficient है यह और आपको समझ आ गया होगा, अब चलते हैं कि वहाँ पर जो हमने table create की है, products के home page पर वो कैसे गाम कर रही है, तो यह रहा हमारा product का page, इसमें table में देखो क्या-क्या था, preview show कराने मतलब image show कराने और अभी अभी हमने समझा कि image show कराने का क्या तरीका है, देखो, यह रहा वो table, sorry, यह रही वो table, table में columns, sn, product name, category, preview, delete, update, तो एक, दो, तीन, चार और पांच आपके लिए पुराने होंगे, categories में भी हमने यही किया था लगवग, main क्या है, preview, तो preview कैसे होकर आ रहा है, preview हमने लगाया एक 100 by 100 का image, simple, जैसा मैंने अभी आपको पिछले page पर देखा है, product age पर, और same to same line यहाँ पर उठा के छाप दिये, तो इसका भी जो source होगा, वो क्या होगा, image name, product images के अंदर, जो भी उस image का नाम है, वो pick कर लो, एक dynamic path यहाँ पर हमने create किया, औ तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि यह समझने आ गया होगा, नहीं आया तो भई, इस वीडियो को दुबारा से देख लो, लगबग समझने आ जाएगा, फिर भी कोई doubt है, पूछना मन बूलना, क्योंकि आज पूछे, तो कल याद नहीं रहेगा जरूर से, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में,